एक फ्रेश Civil Engineer के लिए जो अभी अभी नया है रिसेंटली इंडस्ट्री में, उसके लिए चीजों को नॉलेज लेना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आप यूट्यूब की जो यूनिवर्सिटी है उससे चीजें पढ़ तो सकते, सीख तो सकते, लेकिन वो सीक्वेंस में नहीं होगी। अगर आपको सारी चीजें सीक्वेंस में सीखनी है, क्योंकि जब आप एक चीज को सीक्वेंस या किसी एक पैटर्न पर सीखते हैं तब वो आपके लिए रियल वैल्यू प्रोड्यूस करता है। अगर आपको ये सारी चीजें सीखनी है, आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं कॉर्पोरेट ट्रेनिंग कोर्स में। नमस्कार दोस्तों, मैं इंजीनियर आकाश बोहर एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं civil Guruji the civil engineers training institute में। हालांकि लॉकडाउन जरूर हो चुका है, हम हमारे घर पे बंद हो चुके हैं, प्रॉपरली कहीं आना जाना हो नहीं सकता, लेकिन आपकी और हमारी लर्निंग के बीच में कोई भी कोरोना वायरस कुछ भी अफेक्ट नहीं कर सकता। आज के इस वीडियो लेक्चर पे मैं आपसे डिटेल पे बात करने वाला हूं ड्राइंग को किस तरह से रीड किया जाता है और कुछ इंपॉर्टेंट कटिंग लेंथ्स हम किस तरह से निकाल सकते हैं। जैसे कि पहले पार्ट में हमने डिस्कस किया था proper basic rules and regulation standards. अगर आपने पार्ट वन नहीं देखा है तो प्लीज पार्ट वन जरूर देखें। पार्ट वन में आपको पूरा ओवरऑल ओवरव्यू मिलने वाला है, Bar Bending Schedule क्या होता है, किस तरह से हमें उसको समझना है। फिर ये सेकंड पार्ट में आए ताकि ये सेकंड पार्ट में आपको और सारी चीजें बहुत ज्यादा अच्छे वे में और अच्छे तरीके से समझ में आए। तो आइए दोस्तों, देरी ना करते हुए हम शुरू करते हैं हमारा आज का जो वीडियो लेक्चर का सेशन है। प्रॉपरली डिटेल पे मैं आपको ले चलता हूं हमारे स्लाइड की ओर। तो जो सबसे पहला पार्ट जो हमारा रहेगा आज का वो रहेगा कि reading, how to read symbols in drawing. Drawing के सिंबल्स को किस तरह से रीड किया जाता है, आज उस बारे में हम प्रॉपरली स्टार्ट करते हैं हमारा वीडियो लेक्चर। सबसे पहले जो हमें देखना है symbols and representations in B B S. जैसे कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं क्लियरली, कुछ सिंबल्स हमारे ड्राइंग पे गिवन होते हैं जिसको समझना बहुत ज्यादा जरूरी है। यहां पर जैसे कि आप देख सकते हैं सबसे पहला सिंबल है हमारा फाई, ये शो करता है हमेशा प्लेन राउंड बार, जो कि एफ ई टू फिफ्टी है, प्लेन बार को शो करता है फाई सिंबल। यहां पर आपको डार्क रेक्टेंगल स्क्वायर सिंबल दिख रहा होगा, ये हमारा प्लेन स्क्वायर बार के लिए यूज होता है। जहां पर भी हमारी प्लेन स्क्वायर बार यूज होती है, जैसे फॉर एग्जांपल ग्रिल्स में हमारी प्लेन स्क्वायर बार यूज होती है। सिमिलरली आप यहां पर देख सकते हैं हैश हमारा सिंबल दिख रहा है, ये हमें डिफॉर्म बार यानी F E four one five, F E five hundred का सिंबलाइजेशन देता है deform bar. And at the rate जो हमारा सिंबल्स है वो हमें सेंटर टू सेंटर, किसी भी दो बार की सेंटर टू सेंटर स्पेसिंग बताने के लिए ये सिंबल यूज किया जाता है। यहां पर आप देख सकते हैं कि फाई ये स्क्वायर सिंबल और हैश सिंबल हमें क्या बताता है, डाया ऑफ बार, किसी भी डाया ऑफ बार को रिप्रेजेंट करने के लिए सिंबल यूज किए जाते हैं। दोस्तों मैं आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट बताना चाहूंगा कि ये जो सिंबल्स अभी आपने देखे हैं, जो सिंबल्स अभी आपने समझे हैं, वो सिंबल जरूरी नहीं है हर एक ड्राइंग में इसी तरह से हो। Drawing to drawing, company to company, site to site differ करता है। वहां पर कोई भी सिंबल्स यूज किए जा सकते हैं, बस आपको समझना है कि वहां पर एग्जैक्टली कौन सा सिंबल आएगा, किस सिंबल को किस तरह से रीड करना है। हम एक प्रॉपरली बेसिक ये जो अभी मैंने आपको सिंबलाइजेशन बताया, इसके बेसिस पर आज हम हमारे ड्राइंग रीडिंग को चालू करेंगे।
तो आइए फिर से चलते हैं हमारे स्लाइड की ओर और सबसे पहले समझते हैं reading practice of footing drawing. यहाँ पर हमारी एक फुटिंग की ड्राइंग है, ये फुटिंग का प्लान है, आप देख सकते हैं फुटिंग का सेक्शन है और यहाँ पर फुटिंग की एक टेबल है जिसमें डिटेलिंग्स दी गई है। For example footing F one, यहाँ पर ए और बी इसके साइड है जिसकी विड्थ और लेंथ है अठारह सौ एम एम और विड्थ भी है अठारह सौ एम एम, ए डायरेक्शन अठारह सौ, बी डायरेक्शन अठारह सौ। क्लियर है। यहाँ पर डी वन आप देख सकते हैं डेप्थ वन और डी टू, यहाँ पर हमें ट्रेपेजॉइडल फुटिंग दिया गया है। इस ट्रेपेजॉइडल फुटिंग में देखिए इस पार्ट से लेकर इस पार्ट तक की जो लेंथ है डी वन, ये कितनी गिवन है, टू फिफ्टी गिवन है। और सिमिलरली ये जो इसका स्लोप्ड पोर्शन है, क्लियर, इस स्लोप पोर्शन की हाइट कितनी गिवन है यहाँ पर डी टू। क्लियर है इंजीनियर्स, इस, इसकी डी टू की जो हाइट है वो है वन फिफ्टी यहाँ पर हमको गिवन है। उसके बाद यहाँ पर जो पेडेस्टल बना हुआ है हमारे फुटिंग के ऊपर, उसका जो पी की वैल्यू है वो कितनी गिवन है यहाँ पर थ्री हंड्रेड एम एम यहाँ पर वो प्रॉपरली गिवन है। आपको पढ़ना होगा आपके ड्राइंग पे सारे डायमेंशंस किस यूनिट पर दिए गए हैं, वहां पर एम एम में दिए गए हमारे ड्राइंग में, तो ये सारे यूनिट्स एम एम में है। उसके बाद हमको जो समझना होता है ये हमारी फुटिंग है, ये फुटिंग की मैश लगी हुई है यहाँ पर नीचे आप देख सकते हैं प्रॉपरली, यहाँ भी आप देख सकते हैं आर ए बार और ये आर बी वाली बार, आर ए इस डायरेक्शन ए डायरेक्शन के अलोंग लगी हुई है और आर बी बार हमारी इस डायरेक्शन के अलोंग लगी हुई है। तो यहाँ पर हमारी फुटिंग मैश बन रही है। तो फुटिंग मैश में यहाँ पर जो हमको ड्राइंग रीडिंग करना है ये समझना है कि आर ए का कितना डाया है और आर बी का कितना डाया है। सबसे पहले मैं देखता हूं कि यहाँ पर जो मेरा सेक्शन कटा हुआ है ये वन वन इस डायरेक्शन पे कटा हुआ है, जो कि हमें सेक्शन देख पा रहे हैं। इसका मतलब कि मुझे इस पोर्शन की सारी लेंथ दिख रही है आसानी से। इसका मतलब ये आर ए वाली जो बार है ये मुझे पूरे लेंथ के अलोंग दिखेगी और ये जो आर बी वाली बार है क्योंकि सेक्शन यहां से कटा हुआ है तो मुझे सिर्फ इसका डायामीटर ही दिखने वाला है। अब यहां पर हम चलते हैं हमारे इस सेक्शन की ओर और यहां पर देखते हैं इस फुटिंग पे नीचे जो हमारी बार लगी हुई है वो लेंथ में कौन सी लगी हुई है, ये पूरी लेंथ के अलोंग सबसे नीचे लगी हुई है, तो ये वाली कौन सी बार हो गई हमारी आर ए वाली बार हो गई। अब आर ए बार का डाया कितना है यहाँ पर हमको समझना है ट्वेल्व फाइव, यहाँ पर लिखा हुआ है twelve five at the rate one fifty centre to centre, यानी कि ट्वेल्व एम एम डायमीटर का बार है at the rate one fifty centre to centre, यानी डेढ़ सौ के स्पेसिंग में ये बार यहां पर लगा हुआ है। सिमिलरली अब मैं यहां पर देखता हूं ऊपर, तो मुझे यहां पर डाया सिर्फ दिख रहा है बार का, तो ये वाली कौन सी बार हो गई हमारी, कैसे सेक्शन से हमने समझा कि जब ये सेक्शन यहां से कटेगा तो मुझे आर बी का क्या दिखेगा, सिर्फ डायामीटर दिखेगा यहां पर, लेकिन आर ए की क्या दिखेगी, पूरी लेंथ यहां से मुझे दिखने वाली है। तो यहां पर हमने इसका पढ़ा ड्राइंग के थ्रू कि ये हमारी आर बी वाली बार है, तो इसका हमारा डायमेंशंस क्या गिवन है twelve five at the rate one fifty centre to centre, यानी कि ट्वेल्व एम एम डाया का बार यूज हो रहा है आर बी, और कितने स्पेसिंग लगा है, सिमिलरली ये भी one fifty centre to centre के स्पेसिंग पर लगा हुआ है। यहां पर आप प्रॉपरली क्लियरली इस ड्राइंग को रीड किया आपने। यहां पर मैं आपको बता दूं यहां पर फाइव सिंबल जरूर यूज हुआ है, लेकिन ये डिफॉर्म्ड बार है हमारी, यहां पर प्लेन बार नहीं आएगा, जैसे कि मैंने आपको बताया है ड्राइंग टू ड्राइंग भी डिफर करते हैं सिंबल्स। यहां पर ट्वेल्व एम एम डाया का डिफॉर्म बार यानी एफ ई फाइव हंड्रेड लगा हुआ है हमारे इस फुटिंग में।
जैसे कि आपने पूरा का पूरा फुटिंग का ड्राइंग अभी रीड करना समझा, कैसे इसको समझते अंडरस्टैंड करते, इसका पूरा का पूरा B B S प्रॉपरली क्लियर, पूरे एक बिल्डिंग स्ट्रक्चर का बी बी एस हम बनाते हैं हमारे कॉर्पोरेट ट्रेनिंग कोर्स में डिटेल पे। उसका पूरा बी बी एस निकालना, ओवरऑल क्वांटिटी निकालना, पूरा कटिंग लेंथ कैलकुलेट करना और सारी की सारी डिटेल पर बी बी एस का शीट रेडी करते हैं हम हमारे कॉर्पोरेट ट्रेनिंग कोर्स में। अगर आप जानना चाहते हैं, सारी चीजें सीखना चाहते हैं, तो आप जो नीचे नंबर दिया गया है nine triple one double zero one two three four पर कॉल करिए, मैम से अपने क्वेश्चंस पूछिए, अपनी जानकारी लीजिए कि आप और क्या क्या नई चीजें सीखना चाहते हैं। आपको अगर हमारा कॉर्पोरेट ट्रेनिंग कोर्स ज्वाइन करना है तो आप कितने अच्छे वे में ज्वाइन कर सकते हैं। क्योंकि इंजीनियर्स मैं बता दूं, जो नेक्स्ट संडे जो दो तारीख को आने वाला है, सिविल गुरुजी अपने एक नया कोर्स लेकर आ रहा है जो कि बहुत वैल्यूएबल और बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो बिल्कुल संडे को एकदम लाइव रहिएगा, सुबह नौ बजे उसका हम अनाउंसमेंट करने वाले हैं। सिमिलरली अब हमारे सेशन पर आगे कंटिन्यू करते हैं और बहुत सारी चीजें देखते हैं और जानते हैं। आज समझने के लिए आपको बहुत कुछ मिलने वाला है इस वीडियो में, तो बने रहिएगा मेरे साथ। ये हमने पढ़ा फुटिंग का ड्राइंग, अब हम पढ़ते हैं यहाँ पर बीम का ड्राइंग। यहाँ पर आप देख सकते हैं प्रॉपरली एक बीम का ड्राइंग गिवन है। इस बीम के फ्रेम में हमको ये सेक्शन ड्राइंग में ये समझना है। यहाँ पर सबसे पहला डाटा हम देख रहे हैं five dash twelve hash three plus two, यानी कि फाइव, मतलब कि यहाँ पर फाइव क्या शो कर रहा है हमको, नंबर ऑफ बार शो कर रहा है। ट्वेल्व हैश, ट्वेल्व हैश हमको क्या शो कर रहा है, shows the dia of bar, यहाँ पर ट्वेल्व हैश हमें डाया ऑफ बार शो कर रहा है। एंड थ्री प्लस टू, यहाँ पर three plus two, total number of bar कितनी है, फाइव, लेकिन ये लगी किस पोजीशन में, थ्री प्लस टू के पोजीशन पर लगी हुई है। इस चीज का खास ध्यान रखना है। तो थ्री प्लस टू के पोजीशन में लगने का क्या मतलब है, अब ये चीज मैं आपको डिटेल पे अभी बताता हूं। जैसे कि आप यहां पर देखिए, यहां पर मैंने इसका क्रॉस सेक्शन भी लेके आया है। थ्री प्लस टू पांच बार लगी, पांचों बार एक साथ लगती इस बीम के क्रॉस सेक्शन में ऊपर की तरफ, तो यहां पर जो हमारे स्पेस है वो कम हो जाता, क्योंकि जो कॉन्क्रीट है उसके लिए यहां पर जो कॉन्क्रीट यहां पर बनेगा उसको निकलने के लिए स्पेस भी चाहिए। इसी वजह थ्री प्लस टू यानी कि तीन ऊपर के ओर लगी है और दो लगी है नीचे की ओर। इस चीज का खास ध्यान रखना है, तीन लगी है ऊपर की ओर और दो लगी है नीचे की ओर, ये शो करता है थ्री प्लस टू। अगर यहां पर टू प्लस थ्री गिवन होता तो यहां पर दो लगती ऊपर की ओर और जस्ट उसके नीचे लगती तीन बार कंटिन्यू इस डायरेक्शन पर। तो जैसे ही हमने ये ये सारी चीजें पढ़ी, टॉप पर बार किस तरह से होती है, five dash twelve dash three plus two, जैसे ही हम थोड़ा सा आगे जाते हैं एक पर्टिकुलर डिस्टेंस के बाद डाटा हो जाता है टू डैश ट्वेल्व हैश, यानी कि पांच बार लगी थी, यहां से कंटिन्यू आ रही है पांच बार, और इस एक पर्टिकुलर डिस्टेंस यहां पर आप देख सकते हैं एक छोटा सा मार्किंग, इस पर्टिकुलर डिस्टेंस के बाद ये कितनी रह गई, सिर्फ दो रह गई, पांच चली थी एंड से लगना और एक पर्टिकुलर डिस्टेंस के बाद कितनी लग गई, दो। तो यहां पर हमारी पीछे कितने छूट गई, तीन पीछे छूट गई, तो यहाँ तीन टॉप एक्स्ट्रा आ जाएंगी। और ये जो दो मेन बार है जो कंटिन्यू लगना चालू हुई है वो पूरे एंड टू एंड सपोर्ट हमारी जाने वाली है। अब ये मेन बार किस तरह से अगर हम हमें समझना हो तो आप ये ध्यान दीजिए कि कहीं पर भी रेक्टेंगुलर सेक्शन हो या स्क्वायर सेक्शन हो, minimum number of main bar आनी चाहिए चार, जो कि इस कॉर्नर पर लगती है, एक यहां पर, एक इस कॉर्नर पर, एक इस कॉर्नर पर और एक इस कॉर्नर पर। ये तीनों हमारी, चारों हमारी मेन बार तो हमेशा ही होंगी।
क्लियर है। नेक्स्ट पार्ट अब हम देखते हैं, यहाँ पर नीचे जो बॉटम पर कुछ बार दिया गया है, यहाँ पर सिर्फ पूरे बॉटम में एक ही रीडिंग हमारे पास अवेलेबल है बार का, वो है थ्री डैश ट्वेल्व हैश, यानी कि तीन नंबर की बार लग रही है, ट्वेल्व हैश यानी कि ट्वेल्व एम एम डाया पर। इसका मतलब ये हो गया कि नीचे सिर्फ एक ही डाटा गिवन है, इसका मतलब पूरी की पूरी लेंथ के अलोंग सिर्फ तीन बार लग रही है। वो तीनों की तीनों कौन सी हमारी मेन बार कहलाएंगी, तीनों की तीनों बार हमारी मेन बार कहलाएंगी, पूरे जो स्पान के अलोंग निकल रही है, पूरे स्पान के अलोंग जो लग रही है। सिमिलरली हमको यहाँ पर ये सारी चीजें देखते हुए समझना है, पूरा रीड करना है। आ, हम इसका भी पूरा का पूरा B B S कैलकुलेट करते हैं हमारे कॉर्पोरेट ट्रेनिंग कोर्स में, वन वन स्टेप वाइज। मैं आपको इस वीडियो में नहीं बता सकता क्योंकि वीडियो इतना बड़ा हो जाएगा कि आप हो सकता है वीडियो को स्किप कर दे, लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट डिटेल्स है इंजीनियर्स। ये सारी चीजें आपको सीखना बहुत ज्यादा जरूरी है क्योंकि आप अपकमिंग इंजीनियर्स हैं, तो ये सारी चीजें आपकी इंडस्ट्री पे क्वालिटी और स्किल्स जरूर बढ़ाएंगी। आगे बढ़ते हैं और चीजों को देखते हैं। नेक्स्ट पार्ट जो हमको इसमें समझना है, यहाँ पर एक डाटा और हमारे पास गिवन है eight hash two L G H T at the rate one thirty centre to centre. इसका मतलब कि यहाँ पर जो डाटा है इसमें हमको ये समझना है कि आठ एट हैश यानी कि आठ एम एम डाया का bar shows the dia of bar eight hash two L G H T, इसका मतलब होता है two legged stirrup. Two L G का मतलब लेग्ड और एच टी का मतलब स्टीरअप, टू लेग्ड स्टीरअप यहां पर हमारे ड्रॉइंग पर यूज हो रहा है, जहां पर हम जो बीम में स्टीरअप्स लगा रहे हैं। Similarly at the rate one thirty centre to centre show करता है स्पेसिंग बिटवीन the bars, यानी कि spacing between the stirrups. Eight hash यानी एट एम एम डाया की टू लेग्ड स्टीरअप लगी है, कितने के स्पेसिंग में, वन थर्टी के स्पेसिंग पे यहां पर हमारी बार्स और यानी कि हमारी स्टीरअप्स लगी हुई है। इस चीज को आपको अच्छे से अंडरस्टैंड कर लेना है। यहाँ पर नेमिंग अभी हम रीड कर रहे हैं, इस चीज का खास ध्यान रखिए, अभी हम कैलकुलेट नहीं कर रहे हैं। आपको रीडिंग में समझना होगा कि कौन सा सिंबल्स क्या रिप्रेजेंट करता है। अभी हम सिर्फ रीड कर रहे हैं, कैलकुलेशन नहीं कर रहे हैं, सिर्फ रीडिंग पर ध्यान दें अभी आप। यहाँ जैसे कि हमने इस चीज को रीड किया, तो इसी तरह से जैसे ये बहुत सारे ड्राइंग से हमको प्रॉपरली रीड करना होता है, स्लैब की भी ड्राइंग हमको रीड करनी होती है, पाइल हो गई, पाइल कैप हो गई, बहुत सारी ड्राइंग्स है जो हमको रीड करना होता है। ये बेसिक ड्राइंग से स्टार्ट करना जरूरी है। फुटिंग और बीम का जो अभी हमने रीड आउट किया। आगे चलते हैं हम हमारे नेक्स्ट टॉपिक पर, जो कि यहाँ पर आएगा कटिंग लेंथ ऑफ बार, कि कटिंग लेंथ ऑफ बार किस तरह से निकालना है। यहाँ पर अलग अलग टाइप की बार गिवन है, अगर उस तरह की अगर आपको बार का शेप मिलता है तो उसकी कटिंग लेंथ किस तरह से निकाली जाती है। यहाँ पर आप देखिए, जैसा आप देख सकते हैं शेप ऑफ बार, यहाँ पर जो हमारी पहली बार ये कुछ इस शेप पर लगी हुई है। अगर मुझे इसकी कटिंग लेंथ निकालना है तो कैसे निकालूंगा, यहाँ ए डिस्टेंस मेरे पास गिवन होगा, बी डिस्टेंस गिवन होगा और एल डिस्टेंस भी हमारे पास गिवन होगा। तो इसकी अगर मुझे कटिंग लेंथ निकालनी है टोटल तो कैसे निकलेगी, ए ये distance plus L plus B, जैसे ही हमने ये ऐड कर दिया माइनस बेंड डिडक्शन। ये बेंड डिडक्शन करना बहुत ज्यादा जरूरी है। अगर आप न्यू हैं अभी इस वीडियो में तो पार्ट वन इसका जरूर देखिए। बेंड डिडक्शन के बारे में मैंने एकदम डिटेल पे बताया है वहां पर कि बेंड डिडक्शन क्यों करना है और उसकी वैल्यूज कितनी होती है। यहां पर हम देख रहे हैं नाइंटी डिग्री का बेंड हो रहा है, ये नाइंटी डिग्री पर बेंड हो रही है बार यहां और यहां पे, तो यहां हमारा बेंड डिडक्शन की वैल्यू कितनी होगी टू, दो बार बेंड हो रहा है इंटू टू डी, कितने डिग्री के लिए, नाइंटी डिग्री के लिए। नाइंटी डिग्री के लिए कितनी वैल्यू लेते हैं हम टू डी, तो टू इंटू टू डी यहां पर माइनस हो जाएगा और डी क्या होगा यहां पर डायमीटर ऑफ बार। अगर इस तरह का सेकेंडली हम चलते हैं, इस तरह का अगर हमारा शेप आता है तो हमें कैसे कटिंग लेंथ निकालना है, A plus L. Clear engineers, A plus L. ये हमारे मोस्टली टॉप एक्स्ट्रा बार का शेप होता है जहां पर बीम पर लगती है ये बार्स, और जो हमारी कॉलम पे बार जाती है इस तरह के शेप में रहती है। यहां पर हमें A this distance plus L निकालना है माइनस बेंड डिडक्शन। यहां पर कितने बार बेंड हो रहा है, ये एक ही बार बेंड हो रहा है, तो यहां पर आएगा हमारा वन इंटू टू डी। और टू डी क्यों, क्योंकि नाइंटी डिग्री का बेंड है इसीलिए टू डी हमने लिया है। सिमिलरली नेक्स्ट अगर मुझे इस हुक, यहां पर अगर एक बार है जिसमें इसके दोनों एंड्स पर हुक बने हुए हैं और ये टोटल डिस्टेंस एल है, तो उस केस में हम कैसे निकाल सकते हैं, total L plus two into hook length. Hook length हमारी क्या होती है टेन डी। इस चीज को ध्यान रखें, hook length ten D, twelve D अलग अलग केसेस में होती है। हम I S code के रेफरेंसेस को फॉलो करते हैं हमारे डिटेल पे कॉर्पोरेट ट्रेनिंग कोर्स में, उसमें आपको और डिटेल पे मैं बताता हूं कि हुक लेंथ को किस तरह से निकाला जाता है, कैसे उस हुक लेंथ को समझा जाता है। अभी बेसिकली फॉर अ स्टार्ट हमको ये समझना है कि two into hook length, hook length कितनी होगी ten D, ten into diameter of bar, तो L plus two into ten D हमारी इस टाइप की बार की कटिंग लेंथ होगी। तो इस तरह से आगे बढ़ते हुए हम नेक्स्ट बार की तरफ चलते हैं। जो हमारी नेक्स्ट बार है वो है क्रैंक बार। अगर कहीं पर भी क्रैंक बार लगी होती है प्रॉपरली तो उस क्रैंक बार को किस तरह से निकाला जाता है, उसकी कटिंग लेंथ, इसको समझना बहुत ज्यादा जरूरी है। अगर आप इस वीडियो में नए आए हैं तो मैं फिर से बता दूं इंजीनियर्स, आप जाइए इसका पार्ट वन जरूर देखिएगा। पार्ट वन देखने के बाद ये वीडियो आपके लिए बहुत काम आने वाला है। अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब किए बिना नहीं जाइएगा, क्योंकि इतने जोश से हम आपके लिए वीडियो बनाते हैं, हमारा उत्साह भी बढ़ता है। वीडियो को लाइक जरूर करें और सभी इंजीनियर्स के साथ शेयर जरूर करें, क्योंकि उन्हें इस नॉलेज की बहुत ज्यादा जरूरत है, इस नॉलेज की बहुत ज्यादा वैल्यू है। तो आप उन्हें शेयर जरूर करें वीडियोस, ताकि वो भी बहुत सारी चीजें अपकमिंग इंजीनियर्स हमारे सीख पाए। तो आइए चलते हैं इस क्रैंक बार की हम कटिंग लेंथ कैलकुलेट करना सीखते हैं। सबसे पहले एल डी, इसे हम कहते हैं डेवलपमेंट लेंथ। ये हमारा कॉलम हो गया, ये हमारा total clear span of beam है, क्लियर, जिसकी वैल्यू है एल। ये हमारा हो गया एल डी, जिसको हम कहते हैं डेवलपमेंट लेंथ। इस डेवलपमेंट लेंथ की वैल्यू होती है फिफ्टी डी, हम कैलकुलेट करते हैं हमारे बी बी एस के अराउंड। ये एल डी प्लस, अब हमें क्या करना है, span length, total span length कितनी है एल।
Total span length हमने कैलकुलेट किया एल प्लस, अब मुझे क्रैंक लेंथ कैलकुलेट करनी है। क्लियर इंजीनियर्स, इस क्रैंक लेंथ की एक्चुअल वैल्यू जब हम साइट पर कैलकुलेट करते हैं तो वो होती है one point four two H, लेकिन जब मुझे कैलकुलेशन करना होता है उस केस में मैं क्लियर स्पान लेता हूं यहां से यहां तक, तो उस केस में हमारा जो फॉर्मूला हो जाता है वो zero point four two H हो जाता है इसकी। और एच क्या रहती है, इस बार के बॉटम से इस बार के बॉटम तक के जो वर्टिकल हाइट है, ये जो वर्टिकल डिस्टेंस है, ये क्रैंक का परपेंडिकुलर डिस्टेंस, इसको हम कहते हैं एच। और ये हमारे दो एच हैं, एक यहां पर भी है क्रैंक लेंथ और एक यहां पर भी है क्रैंक लेंथ, इसलिए हमने किया यहां पर zero point four two H into two, एक का zero point four two H तो इसका भी zero point four two H into two, L D plus total span length plus ये दोनों क्रैंक का लेंथ कितना आएगा zero point four two H into two plus again यहां पर एल डी हमारी वैल्यू आती है। उसके बाद नेक्स्ट एंड पे हमको करना होता है बेंड डिडक्शन। यहां पर बेंड डिडक्शन को ध्यान से देखना है। यहां पर हमारा कितने बेंड आ रहे हैं, एक यहां पर बेंड आ रहा है और एक यहां पर बेंड आ रहा है। कितने डिग्री का, ये नाइंटी डिग्री का बेंड है, तो यहां पर टू इंटू नाइंटी डिग्री की बेंड की वैल्यू डालेंगे, वैल्यू कितनी है टू डी। सिमिलरली यहां पर हमारे कितने डिग्री का बेंड आ रहा है, पैंतालीस डिग्री का बेंड आ रहा है। ये कुछ इस तरह से होके यहां पर बेंड हो रही है, नाइंटी डिग्री बेंड होता तो ये ऐसे नीचे चली जाती, लेकिन ये स्ट्रेट भी नहीं जा रही है, नीचे भी नहीं जा रही है, उसके मिड से निकल रही है। तो ये हमारा कितना डिग्री का बेंड है, पैंतालीस डिग्री का बेंड। सिमिलरली ये भी पैंतालीस, ये भी पैंतालीस और यहां पर भी पैंतालीस। तो चारों डायरेक्शन पे हमारे कौन से बेंड यूज हो रहे हैं, पैंतालीस डिग्री के चार बेंड यूज हो रहे हैं, इसलिए यहां पर फोर इंटू फोर्टी फाइव, ये टोटल की वैल्यू इससे माइनस हो जाएगी, तो हमारा cutting length of crank bar calculate हो जाएगा। ये सारी चीजें कटिंग लेंथ जैसे कि आपने देखा प्रॉपरली हमने कैलकुलेट किया, आपने सीखा। अब ड्राइंग के हेल्प से, अभी तो हमने एक बेसिक स्टैंडर्ड, हम ड्राइंग को रीड करना पढ़ना समझ रहे हैं, बेसिक कटिंग लेंथ निकालना सीख रहे हैं। ड्राइंग जो कि सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री पे, अगर आप साइट पे जाते हैं तो ड्राइंग को रीड करना, ड्राइंग को समझना अच्छे से, एक एक चीज का कैलकुलेशन करना, कटिंग लेंथ निकालना अंडरस्टैंड करते हुए, क्योंकि तब आपके ऊपर प्रेशर रहता है। अभी आप पढ़ जरूर रहे हैं, स्टडी कर रहे हैं यूट्यूब के वीडियो से, वो बहुत अच्छा है नॉलेज के लिए, लेकिन अगर आपको रियल प्रेशर हैंडल करना है तो आपको ड्राइंग सॉल्व करनी होगी, उन ड्राइंग से पूरा का पूरा कैलकुलेशन पार्ट निकालना होगा। अगर आप वो सारी चीजें करना चाहते हैं, हमारे साथ ट्रेनिंग लेना चाहते हैं, जुड़ना चाहते हैं, तो आप कॉल करिए नीचे दिए गए नंबर पर nine triple one double zero one two three four. Ma'am से क्वेरी लीजिए कॉर्पोरेट ट्रेनिंग कोर्स के बारे में डिटेल पे वो मैम आपको जानकारी देंगे। आइए वीडियो को कंटिन्यू करते हुए हम आगे बढ़ते हैं। जो हमारा नेक्स्ट पार्ट है बेसिक फॉर्मूलाज। कुछ कुछ फॉर्मूलाज होते हैं हमको कैलकुलेट करना होता है। Spacing, distance between two reinforcement bar हमारी स्पेसिंग कहलाती है। क्लियर है। नंबर ऑफ बार्स, अगर आपको एक किसी भी स्ट्रक्चर में नंबर ऑफ बार्स निकालना हो तो उसका फॉर्मूला क्या होता है, आप देख सकते हैं यहाँ पर number of bars is equal to span distance क्लियर है? क्लियर स्पान का डिस्टेंस डिवाइडेड बाय स्पेसिंग, यहां पर जो भी दो बार दो रेनफोर्समेंट के बीच की स्पेसिंग दी होगी वो डालना है आपको, प्लस वन, यहां पर प्लस वन करना हमको जरूरी होता है, जिससे हमारा जो भी आंसर आता है वो हमारा नंबर ऑफ बार्स कैलकुलेट होता है। अगर हमें नंबर ऑफ स्टिरप्स कैलकुलेट करना है जो कि बीम या कॉलम पे लग रहे हैं, यहां पर मैं आपको क्लियर कर दूं, कॉलम पे हमारे टाइज या लेटरल रेनफोर्समेंट भी उसे हम कहते हैं, बाइंडर्स भी कहते हैं, स्टिरप्स भी कहा जाता है, मेन स्टिरप्स कहा जाता है, उसके अलग अलग नेमिंग्स है, लेटरल टाइज, टाइज, बाइंडर्स, अलग अलग चीजें कहते हैं हम उसे। नंबर ऑफ स्टिरप्स का फॉर्मूला क्या होता है हमारा, एक्चुअल लेंथ ऑफ बीम या कॉलम, कॉलम या बीम का एक्चुअल लेंथ डिवाइडेड बाय वहां पर जो स्टिरप का स्पेसिंग दिया गया जो कि हमने ऊपर भी पढ़ा ड्राइंग रीडिंग में, प्लस वन। जैसे मैं ये सारी वैल्यूज को पुट करता हूं और जो हमारा आंसर आता है वो कहलाएगा हमारा नंबर ऑफ स्टिरप्स। तो ये सारी डिटेल्स, ये सारी स्पेसिंग हमने पूरे डिटेल पे कैलकुलेट किया, समझा, और ये चीजें जो हमने पार्ट टू में कैलकुलेट किया, कवर अप किया है। नेक्स्ट पार्ट थ्री में मैं इसी तरह के बहुत अच्छे अच्छे वैल्यूएबल टॉपिक्स आपके लिए लाते रहूंगा दोस्तों। आपने जो हमारा वीडियो अभी पूरा का पूरा देखा, वॉच किया, इसे लाइक जरूर करें, अगर आपको इसमें पसंद आया तो शेयर करें अपने इंजीनियर्स के साथ, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि ये सारी चीजें बेसिक जो मैंने सीरीज चालू की है सिर्फ आप ही अपकमिंग इंजीनियर्स के लिए, ताकि वो BBS के कॉन्सेप्ट को समझ पाए। आगे चलते चलते आगे लेक्चर में मैं बहुत सारे डिटेल्स पे वीडियोस को लेकर आऊंगा आपके लिए। यहाँ आई बटन गिवन है, आई बटन पर आप क्लिक करके बहुत सारे वीडियोस देख सकते हैं जो कि मैंने डिटेल पर कवर किया, एडवांस वे में कवर किया। आपको बहुत ज्यादा इंटरेस्ट आएगा उन वीडियोस को पढ़ के, उन वीडियोस के बारे में जानकारी लेकर। सो इंजीनियर्स, अगर आप हमारे साथ फिर से मैं कहना चाहूंगा जुड़ना चाहते हैं तो कॉल कर सकते हैं nine triple one double zero one two three four में। और इसी जोश और जुनून के साथ हम फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।